महानगर को जल भराओं से बचाने के लिए जिला प्रसासन द्वारा ठोस कदम उठाया जा रहा है जल निकासे में बाधा बंद रही पॉलेथीन पर प्रतिबन लगाया जा रहा है तथा नाली नाला की सफाई भी यूद स्तर पर करवाई जा रही है गोरत्पु नियूस से बात करते हुए जिला दिकारी के विजेनर पार्णियन ने बताया कि पॉलेथीन के कारण नाला नालिया चौक हो जा रही है जिसको देखते हुए 15 जुलाई से पॉलेथीन पर पूर्ण परतिबन लगाया जाएगा तथा नालों पर अतिकर्मन करने वालों पर सक्त कारवाई की जाएगी इस संबंद में जिला दिकारी के विजेनर पार्णियन ने बताया जिदे के पालितीन हम लोग यहां तो जिला प्रसाशन का दफ्तर सब में बैन कर रखा है उसके अलावा जो मानिय मुक्यमंतर जी भी गोशना किये हैं नगर निगम नगर पंचयत और नगर पालिका यह तीनों जगह पालितीन के बैन 15 तारिक से चालू हो जाएगा जूलाई से उसके पाद सक्ती से हम लोग कारवे करेंगे अब लग अपील करें केवल जनतां का प्रैरित कर रहे हैं ताकि फ्रालितीन प्रयोग ना करें उससे बहुत हनी करता है यह आपका चैलंग के जरिए से जनतां को भी अपील करता हूं इसको उपजित करिये बहुत नुक्सान होता है और उसको पुराना ट्रेडिशन में जो हम लोग यूज़ करते हैं रीसेक्लिंग प्लास्टिक वो यूज़ करिएगा यह जो पतली वाले पाले दिन यह खताई यूज़ मत करिए कुसरा कराणा है कि नालियों पे अत्रकमाड दोस्ट करा करके काली करवा रहे हैं का अभियान है डाक्टर्स कालोनी में चलना है फोर्स हमने भेज दिया है लगातार हम लोग एक एक कालोनी के टेक अप करें एक एक वाड टेक अप करें उसका नाली नाला साफ करते जाएंगे